Hi friends, welcome back. मैं doctor Asha Gavade, gynaecologist and IVF consultant, Umang hospital Hadapsar, Pune, Maharashtra से आप सभी का मैं मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं प्रेगनेंसी रिलेटेड बहुत ही खास और कॉमन टॉपिक लेके आई हूँ कि say bye bye to your leg cramps. Basically पहले तीन महीना आपको नौशिया वॉमिटिंग काफ़ी परेशान करता है और एक चौथा पाँचवा महीना हुआ आपका वॉमिटिंग सेटल हुआ, आपको भूख लगने लगी कि आपको एक नया सिम्टम शुरू हो जाता है। आपके दोनों पैरों में कांस्टेंट पेन रहता है। रात को जब भी आप सोने जाते तो वो पेन बहुत ही ज़्यादा बढ़ता है। हर अल्टरनेट प्रेग्नेंट पेशेंट हम लोग को बोलती कि डॉक्टर पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। एक 50 टू 60 परसेंट प्रेग्नेंट लेडीज़ को प्रेगनेंसी में चौथे पाँचवें महीने के आगे पैरों में दर्द शुरू होता है। जो पीछे के काफ मसल्स रहते हैं उनमें बहुत अनबेरेबल पेन रहता है। आप सो नहीं पाते, आप चल नहीं पाते, आप बैठ नहीं पाते, आप काफ़ी अनकंफर्टेबल रहते हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि ये leg cramps आपको प्रेगनेंसी में क्यों होते हैं और उसको कम करने के लिए, उसको बंद करने के लिए आपको कौन से कौन सी चीज़ों को फॉलो करना है। तो पहले पॉइंट पे आते हैं कि प्रेगनेंसी में आपको ये leg cramps क्यों होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न है कि प्रेगनेंसी में आपके बॉडी में काफ़ी सर्कुलेटरी चेंजेस होते हैं। सर्कुलेटरी यानी क्या, आपके बॉडी का ब्लड वॉल्यूम ऑलमोस्ट एक डबल हो जाता है, तो उसकी वजह से पूरे बॉडी पे आपको स्वेलिंग आ जाता है और वो स्वेलिंग की वजह से पैरों पे भी स्वेलिंग आता है और उसकी वजह से आपको leg cramps होते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट रीज़न कि आपका वेट गेन होता है। वेट गेन क्यों होता है? आपके बच्चे का वेट बढ़ता है, आपका टमी बढ़ता है, तो उसकी वजह से आपका एक इन्फीरियर वेना क्या हुआ बोलते हैं हम लोग, एक मेन वेन रहता है बॉडी के सेंटर से वो निकलता है, उस पर प्रेशर आता है। प्लस आपके लोअर लेग्स के या लोअर बॉडी के जो वेसल्स रहते हैं, नर्व्स रहते हैं, उसकी वजह से भी प्रेशर आता है, तो उसकी वजह से आपको leg cramps कांस्टेंट पाँचवें महीने के बाद शुरू होते हैं जब भी आपके टमी का साइज़ बढ़ता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि आपको रैपिड वेट गेन नहीं होने देना है, स्लोली आपका वेट बढ़ना है। अभी तीसरा इंपॉर्टेंट कारण है कि डिहाइड्रेशन। आइडियली प्रेगनेंसी में आपको काफ़ी पानी लेना है, तीन से चार लीटर पानी लेना है, मानो बारह से पंद्रह ग्लासेस पानी रोज़ लेना है। अगर आपको डिहाइड्रेशन हो रहा है, मानो आप पानी कम ले रहे हैं, तो उसकी वजह से आपके मसल का हाइड्रेशन कम होगा, ऑक्सीजन सप्लाई कम जाएगा, वो जो आपके लेग्स के मसल है उसमें ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बढ़ेगा और उसकी वजह से आपको leg cramps बढ़ेंगे। अभी चौथा इंपॉर्टेंट कारण है कि फटीग। प्रेगनेंसी में आपको वीकनेस और फटीग काफ़ी रहता है, उसकी वजह से आपके जो लेग्स के मसल्स है वो भी फटीग आउट रहते हैं, उसमें भी वीकनेस रहता है और आपने बहुत ज़्यादा एक्सर्शन करा तो उसकी वजह से भी आपको वीकनेस होता है। आगे का इम्पोर्टेंट कारण है कि कैल्शियम और magnesium deficiency. Green leafy vegetables है या मिल्क प्रोडक्ट है, वो अगर आप ठीक से नहीं ले रहे, आप नारियल पानी नहीं ले रहे, तो आपको कैल्शियम और मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी बैठेगी और उसकी वजह से भी आपको leg cramps होते हैं।
अभी एक और एक इंपॉर्टेंट कारण है प्रेगनेंसी में leg cramps होने का, डीवीटी, जिसको बोलते हैं हम लोग डीप वेनस थ्रोम्बोसिस। प्रेगनेंसी में आपका ब्लड गाढ़ा होने की टेंडेंसी रहती है और कुछ कुछ प्रेग्नेंट लेडीज़ को वो ब्लड ज़्यादा गाढ़ा होता है, आपके जो पैरों के पीछे ब्लू कलर के निशान बनते हैं, ब्लू कलर के वेंस दिखते हैं, जिसको हम लोग डीवीटी बोलते हैं। तो उसमें क्या होगा कि आपको एकदम से एक पैर पे स्वेलिंग बढ़ेगा, ब्लू कलर के वेंस दिखेंगे, रेडनेस हो सकता है और आपको एकदम से क्रैम्प बढ़ेंगे, आपको ब्लू कलर का क्लॉट दिखेगा या एकदम लोकलाइज पेन रहेगा वो एरिया में। तो तुरंत जाके आपके आपको जाके आपके डॉक्टर को आपको इन्फॉर्म करना है, उनको दिखाना है और उसके रिलेटेड आपको दवाई शुरू करनी है। अभी फ्रेंड्स ये लेग क्रैम्प कम करने के लिए, इसको बंद करने के लिए अपने को कौन से कौन से tips फॉलो करने हैं। सबसे पहला टिप आएगा, आपको रात को सोने के पहले कंपलसरी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करने, लेग स्ट्रेचेस बोलते हैं हम लोग, जिसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो डाला है। कम से कम आपको टेन टू फिफ्टीन मिनट्स वो स्ट्रेचेस करने हैं, फिफ्टीन टू ट्वेंटी काउंट करना है रोज़। उसकी वजह से आपके मसल को स्ट्रेंथ आएंगे और मसल को ऑक्सीजन सप्लाई अच्छा रहेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट टिप रहेगा कि आपको हाइड्रेशन मेंटेन करना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है फ्रेंड्स, आप अगर थ्रू आउट प्रेगनेंसी रोज़ अगर तीन से चार लीटर लिक्विड इंटेक रखते हैं, मानो बारह से पंद्रह ग्लासेस अगर पानी पीते हैं, तो प्रेगनेंसी रिलेटेड ये जो भी छोटे-छोटे प्रॉब्लम्स है वो आपके काफ़ी कम हो जाएंगे। तो आपको आपका हाइड्रेशन मेंटेन करना है। जिसमें और एक इंपॉर्टेंट सजेशन रहेगा मेरा कि आप डेली कोकोनट वाटर लेते जाओ। कोकोनट वाटर में पोटेशियम है, पानी काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से leg cramps काफ़ी कम हो जाते हैं। आगे का टिप रहेगा कि आप हॉट फोमेंटेशन कर सकते हैं। मानो आपको बहुत ज़्यादा leg cramps हो रहे हैं, आपको नींद नहीं आ रही, तो उस केस में आप हॉट वाटर बैग से थोड़ा सिकाई करो या गर्म कपड़े से थोड़ा सिकाई करते जाओ। आगे का टिप रहेगा कि आपको ऑयल से मसाज करना है। रात को सोते वक्त आपको पैरों को जो भी आपका रूटीन हेयर ऑयल है, पैराशूट वगैरह का, उससे मसाज करते जाओ। उसकी वजह से भी वो मसल स्पाज्म कम हो जाएगा, मसल्स का ब्लड फ्लो अच्छे से मेंटेन रहेगा। अभी इम्पॉर्टेंट is exercise. Exercise में जो मैंने अभी बताया कि आपको कंपलसरी रोज़ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करने हैं। एक तो आप मॉर्निंग में करते जाओ या फिर रात को सोते वक्त करते जाओ। आप प्रीनेटल योगा ज्वाइन करो, डेली एक्सरसाइज करो, जिसके ऊपर मैंने वीडियो डाला है, जाके आप वो देखो। वीडियो ऑन करके आप अकेले भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपके मसल में स्ट्रेंथ आएगा और आपके लेग्स के जो मसल है, काफ मसल है, उसका ब्लड फ्लो अच्छे से रहेगा। अभी लास्ट इंपॉर्टेंट टिप है जो वर्किंग क्लास के लिए बहुत ही ज़्यादा मैटर करेगा कि आपको प्रोलॉन्ग इनएक्टिविटी अवॉइड करना है। प्रोलॉन्ग इनएक्टिविटी यानी क्या, आप मानो आठ घंटा बैठ के जॉब कर रहे हैं तो आपको ये आठ घंटा कांस्टेंट बैठ के नहीं रहना है। आपको हर एक दो घंटे में उठना है, थोड़ा चलना है, क्योंकि आप जितना बैठेंगे आपके पैर हैंगिंग रहेंगे तो वो पैर इनएक्टिव रहेंगे, उसमें स्वेलिंग बढ़ेगा और स्वेलिंग की वजह से पेन भी बढ़ेगा। तो आपको मोबाइल में लगा तो अलार्म लगाते रहना है।
और आपको हर दो घंटे में थोड़े टाइम के लिए उठना है, एक दस पंद्रह मिनट टहलना है, तो उसकी वजह से आपके लेग्स का एक्टिविटी होगा, स्वेलिंग कम हो जाएगा और आपके क्रैम्प्स भी कम हो जाएंगे। और आपको बैठते वक्त आपके पैरों के नीचे स्टूल रख के बैठना है, पूरे हैंगिंग लेग्स नहीं रखने हैं। रात को सोते वक्त भी पैरों के नीचे कुशन रखना है और पैर थोड़े से ऊपर करके सोना है, ताकि उसकी वजह से आपके पैरों को स्वेलिंग नहीं आएगा और पैरों में क्रैम्प्स कम हो जाएंगे। साथ में मानो कैल्शियम और मैग्नीशियम के सप्लीमेंट्स आते हैं, विटामिन डी के टैबलेट आते हैं, विटामिन ई के कैप्सूल देते हैं हम लोग। तो बहुत ही leg cramps हो रहे हैं तो आप जाके आपके डॉक्टर से कंसल्ट करो, आपके लेग्स एक बार आपके डॉक्टर से एग्जामिन करके ले लो, आपको डीवीटी तो नहीं है ना, वो भी चेक करके ले लो और उसके रिलेटेड दवाई भी आप स्टार्ट करो। तो फ्रेंड्स, अपना जो आज का वीडियो है कि आपको प्रेगनेंसी में अगर बहुत ज़्यादा पैरों में दर्द हो रहा है उसके क्या-क्या कारण रहते हैं और उसको कौन से कौन से tips आपको फॉलो करने हैं। उसके लिए आपको थ्री टू फोर लीटर पानी लेना है, आपको कैल्शियम और मैग्नीशियम रिच फूड लेना है जिसमें ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स आते हैं, फ्रूट्स आते हैं, दूध आता है और मिल्क प्रोडक्ट्स आते हैं सभी, वो आपको लेते रहना है। आपको स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज अच्छे से करना है और आपको कांस्टेंट इनएक्टिविटी अवॉइड करना है। हर दो दो तीन तीन घंटे में आपको उठ के चलना है, थोड़ा सा टहलना है। तो अपना ये आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा, आपको यूज़फुल लगा होगा, तो आपके प्रेग्नेंट फ्रेंड्स के साथ वो शेयर करो, उनको भी देखने को बोलो। हमारे चैनल पे आप अगर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और हम लोग को ऐसे ही फॉलो करते रहो। Thank you.